नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अबशेक और आप देख रहे हैं जिर्ब लोजी यूट्यूब चैनल आपका फिर्स वागत है को ने फ्रेश वीडियो में इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि लावा के तरफ से एक नया फीचर फोन लॉंच किया गया है जो कि काफी ज में इसमें आपको 1800 mh की बैटरी दी जा रही है जिसमें कंपनी का दावा है कि ये 6 दिनों तक इसका बैटरी बैक बना रहेगा तो काफी बढ़ी हा बात है आप आसानी से इसको यूज कर पाएंगे कोई भी बार बार चार्जिंग करने की जरुवत नहीं पड़ेगी और जब भी बटन दबाएंगे तो आपको नंबर सुनाई पड़ेगा जैसे कई लोगों को दिक्कत होती है इसमें देखने में कि ये टाइप किया-किया है और वहां लिखका गया है तो इसमें आप वेरिफाई कर सकते हैं जो भी बटन दबाएंगे वहां से आवाज आती रहे इसके प्राइस की बात करें हम अगर तो इसमें आपको उन्नी सो पचास रुपए में प्राइस देखने को मिल जाएगी इसको अगर आप लेना चाहते हैं तो आपने रीट्रे स्टोर से वी ले सकते हैं और चाहें तो ऑनलाइन भी मगा सकते हैं अमेजान से फिलिप कार्ट इस टोरिज में आपको 32GB तक एक्स्टेंड कर सकते हैं और अपना स्टोर कर सकते हैं जो भी डेटा स्टोर करके रखना चाहते हैं इसमें आपको बैक कैमरा भी दिया जाएगा जो कि यह नॉर्मल कैमरा होगा आप ठीक ठाक फोटो से खीच सकते हैं और हम यह भी उतादने क यहां पर हम बात कर लेते हैं कि अगर आप FM सुनने के लिए आपको वायरलेस कनेक्टिविटी मिल जाती है यहां पर आपको अपना हैटफोन लगाने के जरूत नहीं पढ़ने वाली है और दोसी बात आपको यह भी बता दें कि इस फोन में आपको सेवन लेंगज का सपोर्ट देखने को मिला है हिंदी, इंग्लिज, तमिल, कंणर, तेलगो, गुजराती और पंजाबी का तो काफी बड़िया बात है अगर आप टैपिंग जिस लाइंग मेंज का करना चाहते हैं उसको आप चूज करके वहाँ पर टैपिंग भी कर सकते हैं तो इब बार हम फिर से आपको इसके सारे में इस्पेक्स बता देते हैं जिससे कि आपको समझने में ज्यादा आसानी हो कि इसमें आपको क्या-kya main features दिये जा रहे हैं इसमें आपको जो है display आपको 2.4 inch का दिया जा रहा है resolutions की बात करें तो आपको 320 मिल जाएगा सकते हैं और बात में अपने जाक्टर को दिखा करके सलाहल ले सकते हैं तो काफी अच्छे features के साथ यह phone launch किया गया है अगर आपको यह phone पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करके बताई कि आपको कैसा लगा तो चैनल को subscribe करिएगा तो मिलते हैं आप से को किसी नई fresh वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद